नमस्कार दोस्तों, मैं Ashish sharma आज आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल STUDY QR पर। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं जिसका नाम है टाइप्स ऑफ government, यानी कि आज हम समझेंगे सरकार के प्रकार। तो दोस्तों, आज का हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आपको दिख रहा होगा टाइप्स ऑफ government यानी कि सरकार के प्रकार। तो दोस्तों, हम सरकार के प्रकार को किस बेसिस पर समझेंगे? तो देखिए, on the basis of rule, यानी कि सरकार के प्रकार को हम शासन के आधार पर समझेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले हमको ये समझना होगा कि शासन कितने प्रकार का हो सकता है। तो दोस्तों, शासन चार प्रकार का हो सकता है। Number one none, number two one, number three few, number चार ऑल। तो नन का मीन्स है दोस्तों किसी का भी शासन ना हो, यानी कि नो government, नो रूल और नो कंट्रोल। वन का अर्थ है दोस्तों किसी एक व्यक्ति का शासन हो, और फ्यू का अर्थ है दोस्तों कुछ लोगों का समूह हो जिसका शासन हो, या फिर किसी एक समुदाय का शासन हो। और दोस्तों ऑल का अर्थ है यानी सभी लोगों का शासन हो। तो चलिए दोस्तों, अब इनको थोड़ा सा डीप समझते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, नन, नन का अर्थ है किसी का शासन ना हो, यानी कि अशासन की स्थिति हो, अशासन यानी कि कोई government नहीं होगी, कोई नियंत्रण नहीं होगा यहाँ पे, और कोई रूल नहीं होगा, यानी कि you can do whatever you want. तो दोस्तों, ऐसी व्यवस्था को हम बोलते हैं Anarchy. Anarchy का अर्थ हो गया कोई अराजकता बोल सकते हैं या अशासन, ठीक है। और दोस्तों, जहाँ किसी एक व्यक्ति का शासन हो उसके अंदर दो तरह की व्यवस्था हो सकती है, या तो Monarchy होगी दोस्तों या dictatorship होगी। Monarchy का अर्थ होता है दोस्तों राजतंत्र, यानी कि राजा या रानी का शासन। और dictatorship का अर्थ होता है दोस्तों तानाशाही, यानी एक व्यक्ति की अथॉरिटी रहेगी, तानाशाह के रूप में वो व्यक्ति कार्य करेगा। तो दोस्तों, Monarchy का अगर देखा जाए तो वर्तमान में एक एग्जांपल देख सकते हैं इजीली आप, सऊदी अरबिया, यानी कि सऊदी अरब में Monarchy सिस्टम आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा, वहाँ राजा का शासन है। दूसरी चीज़ dictatorship यानी तानाशाही, इसका वर्तमान में सबसे अच्छा और बेस्ट एग्जाम्पल है नॉर्थ कोरिया। तीसरा दोस्तों, मैंने आपको बताया था फ्यू, यानी कि कुछ लोगों मिलकर शासन करें, कुछ लोगों का समूह हो या किसी एक समुदाय का शासन। तो इसके अंदर भी दो तरह की व्यवस्था हो सकती है, एक तो हो सकती है Oligarchy, दूसरी हो सकती है Junta. Oligarchy का अर्थ है दोस्तों अल्पतंत्र, और Junta का अर्थ है दोस्तों एक तरह से सैनिक सैनिक शासन हो। और दोस्तों चलो आगे बढ़ते हैं हम।
अंतिम जो मैंने आपको फोर्थ बताई थी वो है ऑल, यानी कि सभी का शासन हो, ऐसी व्यवस्था को हम Democracy बोलते हैं दोस्तों। Democracy का अर्थ है लोकतंत्र। दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण हमारे लिए है Democracy. जो Autocracy या Anarchy जितनी भी सिस्टम है ये हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं रहे हैं वर्तमान में। सबसे इंपॉर्टेंट हमारे लिए Democracy. तो दोस्तों Democracy की भी दो टाइप हैं, number one direct democracy, number दो इनडायरेक्ट या रिप्रेजेंटेटिव। डायरेक्ट का मीन्स होता है दोस्तों प्रत्यक्ष, और इनडायरेक्ट यानी अप्रत्यक्ष या प्रतिनिधि लोकतंत्र भी बोलते हैं इसको, रिप्रेजेंटेटिव।
दोस्तों डायरेक्ट Democracy डायरेक्ट Democracy का अर्थ है कि लोगों का प्रत्यक्ष रूप से यानी लोग सीधे शासन करें। और रिप्रेजेंटेटिव या इनडायरेक्ट Democracy का मीन्स होता है कि लोग शासन करने के लिए अपने प्रतिनिधियों को चुनकर भेजें। तो दोस्तों, मुझे लगता है कि आपका ये टॉपिक क्लियर हो गया है और हम कल कल हम Democracy पर बहुत विस्तृत चर्चा करेंगे। तो दोस्तों धन्यवाद। जय श्री कृष्णा।